Good morning guys, it's me Shahana Parveen, your science teacher. Class seven, ये आपका चैप्टर फोर है हीट एंड इट्स इफ़ेक्ट। मैंने आपको इफ़ेक्ट्स ऑफ हीट पढ़ाया था, उसी में मैं आपको डिटेल पढ़ाने वाली हूँ इफ़ेक्ट्स ऑफ हीट की। आज हम पढ़ेंगे एक्सपेंशन। ठीक है गाइस, एक्सपेंशन में क्या पढ़ेंगे हम? When we heat a substance, जब हम किसी सब्सटेंस को हीट करते हैं, the movement of its molecule increases. तो उसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, जो उसके स्मॉलेस्ट यूनिट होती है, वो क्या करती है, उनके अंदर मूवमेंट स्टार्ट हो जाता है। This increases the molecular space, इससे उनके बीच में ना, उनके मॉलिक्यूल के बीच में स्पेस आ जाता है। Therefore the space occupied by the molecules that is volume. तो वॉल्यूम क्या है गाइस, अब जब मॉलिक्यूल्स इधर उधर मूव करेंगे तो वो ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करेंगे, जाहिर सी बात है। तो जो वो स्पेस ऑक्यूपाई कर रहे हैं मूव करने के बाद, तो वो है उसका volume, volume of the substance. तो volume of the substance guys increase हो जाता है उस कंडीशन में अगर हम किसी भी सब्सटेंस को हीट करते हैं। Thus it concludes that heat causes expansion. तो इससे ये कंक्लूजन निकलता है कि हीट की वजह से एक्सपेंशन यानी कि फैलाव, फैल जाती है कोई भी चीज़ को हीट देने पर। जैसा आप देख लीजिए, जब हम वाटर को हीट अप करते हैं तो वो गैस बनकर चारों तरफ मूव करने लगती है, तो ज़्यादा एरिया कवर कर लेती है फिर वो, तो वॉल्यूम हो गया वो उसका। और एक्सपेंशन से ये पता चलता है कि वो सब जगह फैल जाती है, किसी भी चीज़ को हीट देंगे हम तो वो फैल जाती है। आप आयरन को ही ज़्यादा हीट दे दीजिए, वो बहुत ज़्यादा हीट पर आयरन में मेल्ट होकर एक्सपेंड हो जाएगा। कुछ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल यहाँ दिए हुए हैं गाइस। एक्सपेंशन इन सॉलिड, सबसे पहले हम सॉलिड में पढ़ेंगे कि सॉलिड्स में एक्सपेंशन कैसे पाया जाता है। इसके तीन एग्जाम्पल्स हैं, तीन। इसमें हम फर्स्ट एग्जाम्पल पढ़ेंगे। You have seen bullock carts, horse cart, आपने देखी है घोड़ा बुग्गी, बैल बुग्गी जो होती है। Wheel of these carts are made of wood but mounted by iron strip. आपने सबने देखा है कि बने हुए तो लकड़ी के होते हैं, लेकिन चारों तरफ से जो माउंटेड रहते हैं, कवर रहते हैं, वो आयरन की स्ट्रिप से रहते हैं। This iron strip prevent it from tearing and breaking. इसकी वजह से जो वुड है ये टीयर भी नहीं होती, टूटती फूटती नहीं है, इससे बचाती है iron strip. This iron strip is not fitted with the nails. ऐसा नहीं है कि इस आयरन स्ट्रिप को हमने कीलों से फिट कर दिया है इसके अंदर, नहीं, ये एक्सपेंशन के मेथड से ही फिक्स होती है। कैसे? Actually this is done by expansion method. Round strip, round जो होती है iron strip is made slightly less than wooden wheel, बहुत थोड़ी सी हल्की सी साइज में कम होती है, ठीक है, वुडन व्हील से बहुत छोटी सी। फर्स्ट it is heated, पहले तो इसे हीट किया जाता है आयरन की स्ट्रिप को, और जब ये हीट देने के बाद एक्सपेंड हो जाती है, फैल जाती है, place the wood wheel inside it, तो इसके अंदर व्हील का व्हील जो है वुड का, वो इसके अंदर फिट कर दिया जाता है, इस व्हील के अंदर। क्योंकि हीट देने पर क्या हुआ, वो एक्सपेंड हो गया, बड़ा हो गया, उसके अंदर हमने लकड़ी का व्हील जो है वो फिक्स कर दिया। और आफ्टर कूलिंग जब ये ठंडी हो जाती है, जो आयरन की स्ट्रिप है तो ये क्या करती है, ये उस व्हील को पकड़ लेती है। तो आयरन स्ट्रिप श्रिंक्स सिकुड़ जाती है and grip the wheel tightly और व्हील को टाइटली पकड़ लेती है। तो इस तरीके से आयरन की स्ट्रिप इनके ऊपर चढ़ाई जाती है। ठीक है गाइस, तो एक्सपेंशन मेथड से ही ये इसके ऊपर फिट की जाती है। नंबर सेकंड है the railway tracks on which trains run up are made of iron. तो रेलवे ट्रैक जो हैं ये भी किसके बने होते हैं, आयरन के बने होते हैं। समर के सीज़न में क्या होता है, द आयरन एक्सपेंड, क्योंकि हीट मिलने पर आयरन एक्सपेंड होता है तो आयरन एक्सपेंड हो जाते हैं। टू अलाउ दिस एक्सपेंशन, अब उन्हें एक्सपेंड होने के लिए स्पेस की ज़रूरत है। अब स्पेस नहीं होगा तो क्या होगा गाइज, ये जो आयरन की स्ट्रिप्स हैं वो हैं, ट्रैक हैं, ये बैंड हो जाते हैं, तो इसलिए हम इनके बीच में स्पेस रखा जाता है। The iron expand to allow this expansion space has to be left between joints, तो स्पेस छोड़ा जाता है जॉइंट्स के बीच में of the railway track. If this is not done, अगर ऐसा नहीं करते हैं, expansion of the tracks can cause them to bend. तो ट्रैक जो है एक्सपेंशन तो होगा ही, क्योंकि हीट मिलते ही हीट मिलते ही जो मेटल्स हैं वो एक्सपेंड कर जाते हैं, तो क्या होगा, वो बैंड हो जाएँगे। अगर उन्हें स्पेस नहीं मिलेगा तो वो वहाँ से बैंड हो जाएँगे और उसकी वजह से बहुत ज़्यादा सीरियस एक्सीडेंट्स हो सकते हैं। तो इसीलिए रेलवे ट्रैक्स के बीच में गाइस स्पेस छोड़ा जाता है ताकि जब वो हीट मिले समर टाइम में तो वो एक्सपेंड कर जाएँ और वो बैंड ना हो। नंबर थर्ड है, in the similar way in steel bridges one end is made to rest on roller with one enough space. जो स्टील ब्रिजेस होते हैं उनका जो एक किनारा होता है वो रोलर पर होता है, वन इनफ स्पेस, उनके बीच में इनफ स्पेस रखा जाता है, provide for expansion during summer. ठीक है गाइस, एक साइड ऐसा नहीं है कि दोनों साइड से बिल्कुल फिट करके उन्हें छोड़ दिया जाता है, क्योंकि अगर ऐसा करेंगे तो वो भी बैंड हो जाएँगे, ख़राब हो जाएँगे ब्रिजेस, इसीलिए ऐसा रखा जाता है। अब देखिए गाइस, यहाँ पिक्चर में आपको मैं दिखा देती हूँ, solid के देखिए पार्टिकल्स पास पास में हैं, बिल्कुल रेड कलर का जो दिखाए हुए हैं, तो इसके पार्टिकल्स आपस, मॉलिक्यूल्स जो हैं आपस में बहुत ज़्यादा टाइटली पैक्ड हैं। ठीक, तो ये इस तरीके से हमें solid चीज़ दिखाई देती है। और liquid देखिए, liquid के बीच में थोड़ा सा मॉलिक्यूलर स्पेस थोड़ा सा ज़्यादा होता है, इनके बीच में तो बिल्कुल भी नहीं होता, इनके बीच में थोड़ा होता है, तो इसकी वजह से इन्होंने ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई किया हुआ है। अब गैस देखिए, गैस की जो मॉलिक्यूल्स हैं वो बहुत ज़्यादा एक दूसरे से दूर हैं, तो इससे पता चलता है कि इनमें जो है मॉलिक्यूलर स्पेस बहुत ज़्यादा है। ठीक है गाइस, नेक्स्ट पढ़ेंगे हम Expansion in liquids. Expansion in liquids में देखिए, liquids have not fixed shape because molecules of liquids are not closely packed. इन्होंने क्या बात बोली है कि liquid की जो है कोई फिक्स शेप नहीं होती क्योंकि इनके जो मॉलिक्यूल्स है वो टाइटली पैक्ड नहीं होते हैं। देखिए गाइस, यहाँ टाइटली पैक्ड नहीं है लिक्विड्स के मॉलिक्यूल्स, बल्कि solid के तो हैं लेकिन liquid के मॉलिक्यूल्स टाइटली पैक्ड नहीं है, इनके बीच में मॉलिक्यूलर स्पेस है, भले ही कम बट है। तो आइए क्लोजली टाइटली पैक्ड नहीं होते हैं। Therefore on heating molecules of liquid vibrate, इसलिए हीट मिलते ही liquid के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो वाइब्रेट करने लगते हैं freely and here and there very fast, इधर उधर बहुत तेज़ी से घूमने लगते हैं। So liquids expands more than solids on heating. Same आप हीटिंग दे दीजिए क्योंकि एकदम से solid तो एक्सपेंड नहीं करता क्योंकि उसके मॉलिक्यूल टाइटली पैक्ड हैं, लेकिन liquid के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से दूर भागेंगे बहुत ईजीली, तो जल्दी एक्सपेंड हो जाएगा liquid. It can be shown by an experiment, ये एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू हम देख सकते हैं। जैसे टेक liquid इन फ्लास्क, किसी फ्लास्क में आप liquid ले लीजिए एंड हीट it, और उसे हीट कीजिए। तो फर्स्ट क्या होगा, level of water will go down. अगर हमने जो भी liquid लिया है तो वाटर का जो लेवल है वो सबसे पहले कम हो जाएगा a little due to expansion of flask, but after further heating, जब आप और हीटिंग करेंगे वाटर एक्सपेंड हो जाएगा and level of water goes up, water का जो लेवल है वो ऊपर जाएगा। It shows that liquid expand, तो इससे हमें पता चलता है कि liquid जो है वो एक्सपेंड देता करता है हीटिंग पर। आप मिल्क देख लीजिए, कोई और liquid देख लीजिए, आप वाटर देख लीजिए, liquid देख लीजिए, जूस देख लीजिए, अगर आप उन्हें गर्म करने के लिए रख देंगे तो एक्सपेंड होने के बाद वो उबाल जो आता है ऊपर की साइड वो एक्सपेंड ही तो हो रहा होता है, एक्सपेंड एक्सपेंशन की वजह से ही तो दूध भी बाहर निकल जाता है पतीली भगोने से। तो ये इसीलिए होता है कि हीट मिलते ही liquid के जो मॉलिक्यूल हैं वो एक्सपेंड करते हैं। एक्सपेंशन जो है डिफरेंट होता है in different liquids at same temperature. ऐसा नहीं है आप सभी liquid, जैसे अल्कोहल की बात करें, हम वाटर की बात करें, ठीक है, कि जितने भी लिक्विड्स हैं ये ऑयल की बात करें कि इन्हें हीटिंग सेम टेम्परेचर मिलेगा तो ये सेम जो है एक्सपेंड होंगे, नहीं, सभी का जो एक्सपेंशन टेम्परेचर होगा वो अलग-अलग होगा। उसके बाद देखिए एक्सपेंशन इन gases है। Gases have not fixed shape and volume. Gases की कोई फिक्स शेप नहीं होती है, कोई फिक्स वॉल्यूम भी नहीं होता है, क्योंकि वो gases तो कहीं पे भी मूव कर सकते हैं, उनके बीच में कितना भी स्पेस हो सकता है। Because molecule of gases are not close packed, क्योंकि क्लोजली पैक्ड नहीं होते हैं इसके molecules, they are free to move anywhere, ये कहीं भी मूव करने के लिए फ्री होते हैं। That take the shape of container, अगर आप किसी कंटेनर में रखेंगे तो उस कंटेनर की शेप ले लेंगे। This gases expand more than liquids and solids on being heating. अब हीट करने पर solid liquids के कंपैरिजन में gases सबसे ज़्यादा एक्सपेंड करती हैं। आप देख भी लीजिए solid के मॉलिक्यूल्स बहुत टाइटली पैक्ड, liquid के मॉलिक्यूल्स के बीच में स्पेस और गैस के बीच में सबसे ज़्यादा मॉलिक्यूलर स्पेस होता है। तो गाइज आज के लिए इतना ही, बाकी आपकी जो भी क्वेरी है आप पूछ सकते हैं।
ठीक है गाइस, पढ़ते रहिए आप घर पर। Stay home, stay safe, bye.